Good morning everyone. Punjab master cadre trigonometry two class में आपके स्वागत है। आज ही क्लास में हम जो लास्ट क्लास में जहाँ से हमने कंप्लीट किए थे उसके आगे हम करना स्टार्ट करेंगे। हम आज पढ़ेंगे sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है। इसका कंसेप्ट प्लस सवाल हम करने वाले हैं। आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा sine square theta plus cos square equal to one होता है। इसका पहले हम कंसेप्ट करेंगे, फिर इनके बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे और आपके पेपर में यहाँ से एक सवाल हमेशा आता है। सीखने की ट्राई कीजिए। देखिए क्या क्या मैं इसको कर सकता हूँ। जैसे मुझे दिया हुआ है पहले sine square theta plus cos square theta equal to one, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ sine square theta equal to one minus cos square theta. इसको ऐसे भी मैं लिख सकता हूँ cos square theta equal to one minus sine square theta. यहाँ पे मैं a square minus b square भी लगा सकता हूँ इसको स्क्वायरिंग करके, तो क्या बनेगा उस केस में cos theta into cos theta is equal to one minus sine theta and one plus sine theta. फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं cos theta by one minus sine theta, ये इधर आ गया, is equal to one plus sine theta by cos theta. इस टाइप से इसको डिराइव कर सकते हैं। अब पॉइंट नंबर, आज की क्लास में हम इसके ऊपर ही बात करेंगे, ठीक है। जो पॉइंट नंबर टू है, पॉइंट नंबर थ्री है, वो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में बात करेंगे, नहीं तो वीडियो लेंदी हो जाएगा। आज हम इसके ऊपर बात करने जा रहे हैं, ठीक है। देखिए इसमें किस किस टाइप का सवाल बनेगा और क्या क्या हो सकता है, ठीक है, समझिए। पहला टाइप का सवाल ये होगा, हमें दिया होगा कि sine theta plus cos theta दिया गया होता है और हमें क्या निकालना होता है, sine theta minus cos theta निकालना होता है, ठीक है। तो देखो हम कैसे करेंगे इसको। देखिए सबसे पहले टेक्निक हमारे पास इसको करने के लिए हम इसको क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे।
इसको हम स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे। जब स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो ऐसे होगा, ये बनेगा sine square theta plus cos square theta plus two sine theta into cos theta, और ये किसके बराबर हो जाएगा, two eighty nine by one sixty nine के बराबर हो जाएगा। ठीक है जी, देखिए अब ये इसका जो वैल्यू अभी अभी मैंने क्या सीखा, ये तो वन बन जाएगा, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ two sine theta into cos theta is equal to two eighty nine minus one sixty nine minus one, ये कितना हो जाएगा, two eighty nine minus one sixty nine by one sixty nine, ये किसके बराबर हो जाएगा, ये हो गया आपका zero one twenty by one sixty nine हो गया। हमारे पास two sine theta into cos theta का वैल्यू आ चुका है, राइट। अब देखिए मैं क्या करूंगा, इधर भी स्क्वायरिंग बोथ साइड किया जाएगा। जब इसको स्क्वायरिंग बोथ साइड करूंगा तो यहां से मुझे क्या मिलेगा, sine square theta plus cos square theta minus two sine theta into cos theta मिलेगा। इसका वैल्यू तो वन हो जाएगा, ठीक है जी, इसका तो वैल्यू वन हो जाएगा, और ये क्या गिवन अपने पास में, minus two sine theta into cos theta, इसकी वैल्यू कितना है, one twenty minus one sixty nine. Cross multiply कीजिए तो one sixty nine by one twenty by one sixty nine, ये कितना हो जाएगा, forty nine by one sixty nine हो जाएगा। बट हमें क्या चाहिए, sine theta minus cos theta की वैल्यू चाहिए, तो ये तो यहाँ से स्क्वायर हट जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, रूट अंडर होगा। जैसे रूट होगा आंसर कितना हो जाएगा, सेवन बाई थर्टी, ये इसका आंसर है। क्या हो जाएगा आंसर, सात बटे तेरह, ये वाला आंसर था। ये तो आपको ट्रेडिशनल अप्रोच हो गया, ये तो आपको पहले से आते हैं, ठीक है, ये आपको पहले से आते हैं, ठीक है, ये तो आपको समझ में आ गया। आगे देखिए, और इसको इसके मेरे पास क्या अप्रोच है, देखिए ध्यान से, सेकेंड अप्रोच देखिए आप, सेकेंड अप्रोच हम लोग क्या लगा सकते हैं इस पे, देखिए आपको ये दिया गया है, आपको दिया हुआ है Sine theta plus cos theta seventeen by thirty. निकालना क्या अपने को? Sine theta minus cos theta निकालना है। ठीक है जी, देखिए हम इसको कैसे सोल्व करेंगे। अब साइन थीटा को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ? जो साइन थीटा रहा होगा मैं ऐसे लिख सकता हूँ पी बटा एच। कॉस थीटा क्या लिख सकता हूँ? बी बटा एच। ये किसके बराबर होगा? सेवनटीन बाई थर्टी के बराबर। एलसीएम क्या आ गया? एच आ गया। ये हो गया पी प्लस बी किसके बराबर हो गया? सेवनटीन बाई थर्टी के बराबर। मीन्स एक ऐसे ट्राइंगल है जिसमें एच कितना है? तेरह है। ये पी है, ये बी है। एच कितना है? तेरह है। एच कितना है? तेरह है। ठीक है जी, एच इसमें आपको तेरह दिया हुआ है, तो एच तेरह है तो इसके मतलब आपने एक पढ़ा होगा ट्रायंगल, ये कितना होता है? पाँच होता है, ये बारह होता है, ये तेरह होता है। ये पाँच होगा, ये बारह होगा, ये तेरह होगा। ठीक है जी, ये पाँच होगा, ये बारह होगा, ये तेरह होगा। अब देखिए पाँच है, बारह है, तेरह है, ठीक है, तो ये तेरह हो गया। इसकी मतलब जो P plus B है पक्का क्या रहा होगा? पाँच और बारह रहा होगा। और ये दोनों मिलके कितना बना हुआ है? सत्रह बना हुआ है। ये दोनों मिलके कितना बना हुआ है? सत्रह बना हुआ है। तो मीन्स P प्लस बी कितना हो गया? सेवनटीन हो गया। मीन्स ये पाँच रहा होगा, ये बारह रहा होगा। अब इस पे सवाल पे आते हैं, जो हमारे पास सवाल है, अब सवाल पे आते हैं। अब ये क्या बन जाएगा? P बटा H माइनस बी बटा एच। एच तो तेरह ही होगा, बट इन दोनों का जब प्लस किए थे हमने तो कितना बना था? तेरह बना हुआ, सत्रह बना हुआ था। जब माइनस करेंगे तो कितना बनेगा? सेवन बनेगा। और ये आपको देखते मतलब within five to ten second अगर ये लॉजिक क्लियर था आंसर निकाल सकते हैं आप। मैं आपको पहले लेक्चर में सिखाया हुआ था कि भाई तीन चार पाँच, पाँच बारह तेरह, आठ पंद्रह सत्रह, नौ चालीस इकतालीस, ग्यारह साठ इकसठ, मैंने बोला था ना इस टाइप के जो ट्रायंगल होता है जो पेपर में यूज किए जाते हैं, पाइथागोरस ट्रिपलेट्स बताया हुआ था। यहीं से सवाल बनाया। देखिए जैसे आपने यहाँ पर तेरह देखा तो समझ में क्या आनी चाहिए, पाँच बारह तेरह वाला सवाल रहा होगा। समझ में आ गया आपको। अगला सवाल देखते हैं।
कहते हैं sine theta plus cos theta कितना है, seventy one by sixty one. तो sine theta minus cos theta क्या रहा होगा? यदि पुराना वाला ट्रिपलेट्स आपको याद है तो क्या आपको ये याद है, इलेवन, सिक्सटी एंड सिक्सटी वन। अब देखिए P plus B by H जो होगा वो किसके बराबर है, सेवेंटी वन बाई सिक्सटी वन के बराबर है। पूछा क्या है, P माइनस बी बटा एच पूछा हुआ है। तो ग्यारह हमारे पास ट्रायंगल कौन सा है, इलेवन सिक्सटी सिक्सटी वन, ऐसे ट्रायंगल पूछा हुआ है, ठीक है जी। तो इन दोनों को प्लस किया तो कितना बना, सेवेंटी वन बना। तो माइनस करना पड़ेगा, तो इन दोनों को डिफरेंस कीजिए, इनको जब माइनस करूंगा तो क्या फोर्टी नाइन नहीं बनेगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, फोर्टी नाइन बाई सिक्सटी वन हो जाएंगे, और यही आपका आंसर है। ये क्या है, फोर्टी नाइन बाई सिक्सटी वन। मेरे हिसाब से यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं है और ये समझ में आ गया होगा। अब मैं कोई भी सवाल दूंगा तो विद इन अ सेकेंड आप आंसर निकाल सकते हैं। जैसे ये सवाल है, अब देखिए रिवर्स पूछ लिया, sine theta minus cos theta, देखिए sine theta plus cos theta दे दिए, पूछ लिया। क्या आपको याद है फोर्टी वन वाला कुछ मैंने सिखाया था, है ना? मैंने क्या सिखाया था आपको कि नाइन फोर्टी एंड फोर्टी वन के ट्रिपलेट्स बनता है। माइनस किया, इनको माइनस किया तो कितना हो गया होगा, ये थर्टी वन हो गया। प्लस करेंगे तो कितना हो जाएंगे, फोर्टी नाइन हो जाएगा। तो क्या आप सीधा आंसर नहीं कह सकते कि इसका आंसर जो रहा होगा फोर्टी नाइन बाई फोर्टी वन हो रहा होगा, और ये आपका आंसर है। अब देखो यही सवाल जो पहले हम करते थे हमें दो मिनट लगता था, कंसेप्ट सीखने के बाद इसी सवाल को हम दो सेकंड में कर पा रहे हैं, ठीक है। ऐसे आप, आप इनको डिटेल में सीखना चाहते हैं तो जो भी हमारे ऑनलाइन बैचेज चल रही है मास्टर कैडर के ऊपर या trignometry के ऊपर, तो अब आके उसको अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होनी चाहिए। अगला सवाल लेते हैं। देखिए अब अगला टाइप का सवाल ये होता है, देखिए जो आपको सिखाया गया वही पैटर्न है, थोड़ा समझिए सब चीजें को। अब क्या बताया गया है, sine square theta plus cos square theta one होगा, ठीक है जी, समझिए चीजों को।
अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमें वन चाहिए, इस साइड में वन चाहिए, तो वन कैसे आएगा? यहाँ पे छः से डिवाइड करना पड़ेगा, तो इधर भी छः से डिवाइड करना पड़ेगा, और इधर भी क्या होगा, छः से डिवाइड करना पड़ेगा आपको। तो इस पैटर्न पे सवाल आ गया। हमेशा सवाल को अब इस पैटर्न पे लेके जाइए, बेसिक सवाल यही है, ठीक है जी। अब देखिए इसको यदि मैं कट करूंगा तो ये कितना हो जाएगा, five by three. Sine four theta को मैं ऐसे लिख सकता हूं, sine square theta into sine square theta plus ये कितना हो जाएगा, तीन पच्चे पंद्रह, तीन दूनी छः, पाँच बट्टा दो। ये कितना हो जाएगा, cos square theta into cos square theta, किसके बराबर होगा, वन के बराबर होगा, ठीक है जी। अब समझिए, अब चीजों को समझने का ट्राई कीजिए, यहीं पे लॉजिक है। देखिए sine square theta plus cos square theta one हो गया। अब इसको हमें क्या करना है, वन बनानी है, और इसको भी मुझे क्या करना है, वन बनानी है। ये वन कैसे बनेगा, ये वन जब बनेगा, वन जब बन सकता है यहाँ पे जब साइन स्क्वायर जो थीटा होगा तीन बट्टा पाँच होगा, उसके बाद ही वन बनेगा। मीन साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू कितना हो गया, थ्री बाई फाइव हो गया। यदि sine square theta three by five है, यदि sine square theta three by five है तो कॉसेक स्क्वायर जो थीटा होगा वो कितना हो जाएगा, फाइव बाई थ्री हो जाएगा। इसी हिसाब से यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा का जो वैल्यू होगा वो कितना होगा, टू बाई फाइव। तो सेक स्क्वायर थीटा का जो वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा, फाइव बाई टू हो जाएगा। अब आपको कॉसेक का भी वैल्यू आ गया, सेक का भी वैल्यू आ गया। अब तो मैं आसानी से किसी भी सवाल को निकाल सकता हूँ। ये गिवन क्वेश्चन है, इसको मैं ट्वेंटी सेवन लिखूंगा इंटू कॉसेक छः थीटा। तो देखिए कॉसेक स्क्वायर थीटा कितना है, पाँच बट्टे तीन है, तो कॉसेक को छः बनानी है, कॉसेक स्क्वायर थीटा को छः बनानी तो पावर तीन करना पड़ेगा, तो ये भी कितना हो जाएगा, पाँच बटा तीन के पावर कितना हो जाएगा, तीन। इसी हिसाब से ये कितना हो जाएगा, पाँच बट्टे दो की पावर कितना हो जाएगा, ये भी, ये भी तीन हो जाएगा। यस या नो। अब यहाँ पे देखिए सत्ताईस गुने ये कितना होगा, पाँच बट्टा तीन की पावर तीन होगा, प्लस एट गुना पाँच बट्टा दो की पावर तीन होगा। तो यहाँ से कितना बन गया, सत्ताईस गुना एक सौ पच्चीस बट्टा एक सत्ताईस plus eight into one twenty five by eight. ये तो चला गया, ये तो चला गया। One twenty plus one twenty five plus one twenty five, इसका आंसर कितना होगा, टू फिफ्टी होगा। और यही क्या है आपका आंसर है। ठीक है, समझ में आ गया। बाकी अगर ना समझ में आ जाए तो दोबारा और से देख लीजिएगा भाई, रिपीट करके आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, ये सवाल आपके पेपर में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हर एक साल आपके पेपर में ये सवाल रिपीटेडली पूछा गया है। ठीक है, आपको ये पता है ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर होता है A square plus B square plus two A B होता है, और ए प्लस बी का जो क्यूब होते हैं ये होता है A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube. ये जब भी, भी सवाल पूछेगा तो इसमें ये लॉजिक काम करेगा। देखिए सवाल को पैटर्न देखते ही हमें लॉजिक समझ में आनी चाहिए, नहीं तो फायदा नहीं तो आप सवाल पेपर में नहीं कर पाएंगे। ठीक है, सीखने के ट्राई कीजिए। देखिए आपको कहता है sine theta plus sine square theta is equal to one है, तो क्या मैं यहां से ये लिख सकता हूं जो साइन थीटा होगा one minus sine square theta के बराबर होगा। मीन्स यहां से क्या पता चल जाएगा, जो sine theta is equal to cos square theta. ये लाइन बड़ा इंपॉर्टेंट है। साइन थीटा कहना और कॉस स्क्वायर थीटा कहना एक ही बात होते हैं। अब देखिए जैसे आपने यहाँ पे दो देखा तो आपको समझ में आ जानी चाहिए कि भाई ए प्लस बी का सवाल दिया गया होगा। जैसे यहाँ पे आप दो बार तीन तीन देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाना चाहिए ए प्लस बी का क्यू का सवाल है ये। देखिए ये कीवर्ड्स होते हैं, दो देखा स्क्वायर वाला होगा, तीन देखते तो क्या होता है क्यूब वाला होगा, वो मैं आगे लूंगा। अब यहां पे देखिए ये जो दिया हुआ है ये ऐसे है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं कॉस फोर थीटा का स्क्वायर मीन्स ए स्क्वायर हो गया plus two A B two into A कितना है जी, ये तो है आपका कॉस फोर थीटा, बी कितना है cos square theta, two A B plus कितना बी स्क्वायर प्लस कितना होगा बी स्क्वायर। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ कॉस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर माइनस थ्री। जो यहां से लेके यहां का टर्म है ये क्या बन गया, ए प्लस बी का whole square, A plus B का होल स्क्वायर। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर, मैं ऐसे लिख सकता हूँ cos four theta plus cos square theta का होल स्क्वायर होगा माइनस थ्री। अब यहाँ पे देखिए जब हमने सोल्व किया तो वहां हमें क्या निकाले थे, कॉस स्क्वायर थीटा किसके बराबर होगा, साइन थीटा के बराबर होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसकी जगह पे क्या मैं लिख सकता हूँ, साइन थीटा लिख सकता हूँ। यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ मैं, साइन स्क्वायर थीटा लिखे जा सकते हैं माइनस थ्री, और इनकी वैल्यू सवाल में ही दे रखा है कितना, वन, तो वन माइनस थ्री, तो आंसर कितना होगा, माइनस टू होगा, और यही आपका आंसर है। दूसरी समझने वाली बात क्या है, यदि आप डिटेल में समझेंगे तो देखिए ये कांस्टेंट है, इनसे पहले जो भी नंबर दिया गया होगा ना किसी भी सवाल में, ये हमेशा क्या बन जाएगा, वन बनेगा। ऐसे फिक्स करके देगा, ये हमेशा क्या बनेगा, वन बनेगा। और वन माइनस थ्री कितना हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। आप देखते ही आंसर बता सकते हैं। मैं अगला सवाल लेके दिखाता हूं। देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे देखिए दो बार आपको तीन तीन दिखा, में से सवाल कौन सा है, ए प्लस बी का cube is equal to A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube. But आपको मैंने अभी भी क्या कहा, ये, ये जो टर्म्स जो होता है, ये जो टर्म्स होता है ये ऑलवेज कितना बनेगा, वन बनेगा। और वन प्लस टू कितना होगा, थ्री होगा, और ये आपका आंसर है। यदि आप सोल्व भी करेंगे, यदि आप सोल्व करना चाहते हैं तो सोल्व करेंगे तो क्या बनेगा ये आपके पास, ये, ये जो सवाल होगा आपको बनेगा कॉस स्क्वायर थीटा प्लस, ठीक है जी, ये cos square theta plus cos four theta का क्यूब प्लस दो बनेगा, और इनकी वैल्यू कितना दिया गया, वन दिया गया है। वन प्लस टू कितना होगा, थ्री होगा, और ये आपका आंसर है। ठीक है जी, समझ में आ गया, ठीक। आगे देखिए, अब ये सवाल है, ये सवाल लास्ट टाइम जो 2017 में जो आपका पेपर हुआ है उसमें ये सवाल पूछा हुआ है, मास्टर कैडर 2017।
क्या इसके आंसर आप निकाल सकते हैं? ये पहले से तो बहुत आसान है, इसलिए मैं स्टार्टिंग में मुश्किल करवाया। अब देखिए ये आपको दिया है sine theta plus sine square theta one है, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ sine theta is equal to one minus sine square theta. फिर मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ sine theta is equal to cos square theta. अब कॉस स्क्वायर थीटा को क्या लिखना पड़ेगा? साइन थीटा लिखना पड़ेगा। कॉस फोर थीटा को क्या लिखना पड़ेगा? साइन स्क्वायर थीटा लिखना पड़ेगा। ये किसके बराबर होता है? वन के बराबर होता है, और यही आपका आंसर है। तो बहुत आसान सवाल आपके पेपर में पूछा गया था, है ना। यदि ऊपर वाले समझ में आ गए तो ये तो करना तो बहुत आसान है आपके लिए। एक चीज और समझ लीजिए, वैसे आपके पेपर में इस टाइप का सवाल पूछा नहीं गया है, बट कभी भी आपको ऐसे पूछा जाए साइन थीटा हो, साइन स्क्वायर थीटा हो, साइन क्यूब थीटा हो, पूछ के ऐसे कहा जाए तो आंसर निकालने के लिए मैं निकाल सकता हूँ। कैसे निकाल सकता हूँ? यहाँ से cos square theta, cos square theta common लेकर मैं आंसर निकाल सकता हूँ। बट कभी भी आपको देखो साइन थीटा ये स्क्वायर है, ये तीन है, ये पूछा गया हो तो देखिए पावर वन है यहाँ पे, ये टू है, ये थ्री है, तो आंसर क्या होगा? हमेशा फोर होगा। आंसर इज ऑलवेज फोर। इनको आप सोल्व कीजिए, बाई चांस आपसे सोल्व ना हो तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिएगा कि हम कि इसको सोल्व कैसे किया जाएगा। तो अगला वीडियो में मैं क्या करूंगा, इस सवाल को भी सोल्व कर दूंगा। तो इस पार्ट में ट्रिग्नोमेट्री पार्ट टू में मैंने आपको क्या किया, sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। इसके बेसिस पर जितना भी सवाल बन सकता है मैंने सारे सवाल आपको करवा दिया। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हुआ हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन क्लास अटेंड करना चाहते हैं तो हमारा जो हेल्पलाइन नंबर है eight two eight three eight six seven eight six seven, इसमें जाके इस नंबर पे आप कॉल कीजिए और यहाँ से डिटेल्स ले लीजिए regarding the new batches, new timing and whatever the query you have. धन्यवाद, आज के लिए इतना ही है। अब आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में, अब हम अब नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे, उसमें आगे की चीज़ बताया जाएगा। आज के लिए इतना ही है, धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।